हेलो नमस्कार सभी साथियों, आप सभी का स्टार परिवार में स्वागत है। इसमें हम देखेंगे पाठ पाँच अम्ल क्षार और लवण, जो कक्षा सातवीं ऐटग्रेड अभ्यास पुस्तिका है उसको हम हल कर रहे थे। इसमें हम सभी प्रश्नों को समझेंगे और आप सभी इनके उत्तर भी लिख सकते हैं, लेकिन आप सभी को केवल लिखना नहीं है, इनको याद भी करना है। चलिए तो हम देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन पहला है, नीले लिटमस पत्र को एक विलयन में डुबोया गया है और यह क्या हो गया है, नीला ही रहता है। तो लिटमस पत्र में कोई परिवर्तन ना होने का हमें कारण देना है कि उसमें कोई परिवर्तन क्यों नहीं हुआ। तो क्यों नहीं हुआ परिवर्तन? क्योंकि लिटमस पत्र में कोई परिवर्तन ना होने का कारण है विलयन का क्या होना, उदासीन होना। विलयन कैसा है? वह उदासीन है। ऐसा विलयन ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्या होता है, क्षारीय होता है। जो विलयन उदासीन होता है उनमें लिटमस पत्र का जो रंग रहता है वह परिवर्तित नहीं होता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अच्छा लग रहा है वीडियो तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें। क्वेश्चन दूसरा है, कपड़े पर लगे हल्दी के दाग को साबुन से धोने पर वह कैसा हो जाता है, लाल हो जाता है। कारण बताना है, लाल क्यों हो जाता है। जो कपड़े पर लगा हल्दी का दाग है उसे हम साबुन से धोएंगे तो वह लाल क्यों हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि साबुन कैसा है, क्षारीय है। साबुन कैसा है, क्षारीय है, जिस कारण से वो क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। क्वेश्चन तीसरा है, उस स्रोत का नाम बताइए जिससे लिटमस विलयन को प्राप्त किया जाता है और इस विलयन का उपयोग करते हैं। क्या उपयोग है? तो मतलब जो लिटमस लाइकेन से प्राप्त होता है। लिटमस कहाँ से प्राप्त होता है? लाइकेन से प्राप्त होता है। और इसका उपयोग है जो अम्ल क्षार की पहचान करने के लिए किया जाता है। किसकी पहचान? अम्ल और क्षार की। अब आप ध्यान रख सकते हैं कैसे, देखिए आ से है अम्ल, आ से क्या बन जाएगा, अनिल। यह आपके दोस्त का क्या नाम है, क्या है, नाम है। आ से हो जाएगा अम्ल, क्या हो जाएगा, अम्ल। नीले लिटमस पेपर को क्या कर देते हैं, लाल कर देते हैं। आप ध्यान रखेंगे, आप भूलेंगे नहीं कभी। अनिल से आ से आ जाएगा अम्ल, और जे क्या करती हैं, जो नी से आ जाएगा नीले, ला से आ जाएगा लाल। ट्रैक है, नीले लिटमस पेपर को क्या कर देती हैं, लाल कर देती हैं। ये आपको अब भूलना नहीं है। क्या कर देते हैं, नीले लिटमस पेपर को लाल कर देती हैं। कौन करते हैं, अम्ल। और क्षार क्या करती है, इसका उल्टा कर देना है तो क्षार बन जाएगा, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देती है।
अब देखिए क्वेश्चन चौथा, इसमें क्या लिखा है, अति अम्लता से पीड़ित होने पर प्रति अम्ल की गोली क्यों दी जाती है? अति अम्लता से जो पीड़ित है उन्हें हम प्रति अम्ल की गोली क्यों देते हैं? तो इसके उत्तर में क्या लिखेंगे, जो अति अम्लता से पीड़ित व्यक्ति को दूधिया मैग्नीशियम जैसे प्रति अम्ल दिया जाता है जिसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है। यह प्रति अम्लता के प्रभाव को क्या कर देता है, उदासीन कर देता है, इसलिए उसे हम प्रति अम्ल की गोली देते हैं। अगला देखिए, अगला प्रश्न क्या है, आपको तीन द्रव दिए हों, तीन द्रव आपको दिए हैं, कौन, ठीक है, प्रश्न में दिए हैं। एक तो संतरे का रस, दूसरा है चूने का पानी और तीसरा है शक्कर का विलयन। तीसरा क्या है, शक्कर का विलयन। आप हल्दी को सूचक के रूप में उपयोग करके उनकी प्रकृति बतानी है कि उनकी प्रकृति कैसी होगी। किसका उपयोग करके, हल्दी का। अब देखिए, जब हम संतरे के रस में हल्दी की अभिक्रिया होती है, हल्दी से, संतरे के रस से हल्दी की क्या होती है अभिक्रिया, तो विलयन का रंग कैसा हो जाता है, गुलाबी हो जाता है। कैसा हो जाता है, गुलाबी। तो क्या है यह, जो अम्लीय विलयन का सूचक है, मतलब गुलाबी रंग आ गया, जो क्या है, अम्लीय विलयन का सूचक है। अर्थात जो संतरे का रस है वह कैसा है, अम्लीय। और जो चूने के पानी से अभिक्रिया होने पर उसका रंग कैसा हो जाता है, लाल हो जाता है। कैसा हो जाता है, लाल हो जाता है, जो क्या है, क्षारीय। और शक्कर के विलयन में कोई परिवर्तन नहीं होता। शक्कर के विलयन है, इसमें किसी भी प्रकार के रंग में परिवर्तन नहीं होता, जो किसका कारण है, उदासीन का। कि शक्कर का विलयन कैसा है, उदासीन। संतरे की रस का विलयन कैसा है, अम्लीय। और चूने की पानी जो क्या है, क्षारीय प्रकृति का है। अब देखिए क्वेश्चन अगला है छठवां, कारखानों के अपशिष्ट को जलाशयों में प्रवाहित करने से पहले उन्हें उदासीन क्यों करती हैं? जो कारखानों के अपशिष्ट पदार्थ हैं, अपशिष्ट पदार्थ हैं, उनमें क्या होता है, अम्लीय पदार्थ मिश्रित रहती हैं। कौन सी अम्लीय पदार्थ है जो भारी मात्रा में मिले रहते हैं। यदि हम उन्हें डायरेक्ट सीधे जलाशयों या नदियों में हम बहा दें, जिससे क्या होगा, जलाशयों में उपस्थित है जो मछली और अन्य जलीय जीव हैं वो अम्ल के कारण क्या हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। इसलिए हमें उन अपशिष्टों को क्षारीय पदार्थ मिलाकर, क्षारीय पदार्थ मिलाकर के उदासीन किया जाना चाहिए। डायरेक्ट उन्हें नहीं जलाशयों में छोड़ना चाहिए। क्या करना चाहिए, क्षारीय पदार्थ मिलाकर के उदासीन किया जाता है।
अगला देखिए सातवां, लिटमस पत्र के द्वारा आप अम्लीय क्षारकों की पहचान कैसे करेंगे? बिल्कुल सरल है, हमने आपको अभी बताया था कैसे करेंगे। जब क्या अनिल लिखा, आपको अनिल याद करना है। आ से हो जाएगा अम्ल, आ से क्या हो जाएगा अम्ल, नी से हो जाएगा नीला और ला से हो जाएगा लाल। क्या हो जाएगा? लाल। अम्ल क्या करते हैं? नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। क्या करते हैं? नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। अब आपको क्षार बिल्कुल याद ही हो जाएगा। इसका उल्टा करना है, लाल लिटमस पेपर को नीला कौन कर देती है? क्षार कर देती हैं। यही इसमें लिखना है। देखिए, जब विलयन पत्र को अम्लीय विलयन में मिलाया जाता है तो वह कैसा हो जाता है? लाल हो जाता है, मतलब नीले से लाल हो गया। और जब क्षारीय विलयन में मिलाया जाता है तो वह कैसा हो जाता है? नीला हो जाता है। इस प्रकार से हम इनकी पहचान कर लेंगे अम्ल और क्षारकों की। अब देखिए सारणी बनी है, इसमें हमें लिखना है जो उस, उसमें पाए जाने वाले अम्ल हैं, क्षारक हैं, उनके नाम लिखनी है। जैसे सबसे पहला है नींबू का रस। आपके घरों में नींबू आप सभी ने देखा होगा, नींबू का रस होता है बहुत कैसा होता है? खट्टा होता है। अब इनमें क्या होता है? जो साइट्रिक अम्ल उपस्थित होता है। नींबू के रस में क्या होता है? साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। साबुन, साबुन में क्या होता है? सोडियम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये कैसी हैं? क्षारक हैं। दही, दही दूध से क्या बनता है? दही। दूध से जो दही बनना है वह रासायनिक अभिक्रिया है। और इसमें है जो क्या पाया जाता है? दही में लैक्टिक अम्ल उपस्थित रहता है। कौन सा अम्ल? लैक्टिक अम्ल। आंवला, आंवला की बात करें तो यह आप जान गए होंगे क्योंकि जो पदार्थ खट्टे हैं वो अम्ल हैं। क्या है? अम्ल। तो आंवला है जो है तो अम्ल, लेकिन इसमें अम्ल का नाम बताना है तो उसका नाम हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या हो जाएगा? एस्कॉर्बिक अम्ल हो जाएगा आंवला में। चूने का पानी, चूने का पानी में होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है जो क्या है? क्षारक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इमली, इमली में कौन सा अम्ल होता है? इमली में होता है टाइट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल होता है इमली में? इमली में होता है टाइट्रिक अम्ल। बहुत ही खट्टी रहती है और बहुत ज़्यादा पसंद भी रहती है लोगों को। अब देखना है क्वेश्चन अगला, उदासीनीकरण अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। कौन सी अभिक्रिया? उदासीनीकरण अभिक्रिया। किसी अम्ल और किसी क्षारक के बीच, मतलब अम्ल और क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। इस प्रक्रम में ऊष्मा क्या होती है? निर्मुक्त होती है, मतलब निर्मुक्त निकलती है। इसके साथ साथ लवण और जल भी बनते हैं। तो देखिए एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है जो, ये क्या है? अम्ल।
क्या है ये? अम्ल। और NaOH है, ये क्या है? क्षार। इनकी जब क्रिया होती है तो NaCl क्या बनता है? नमक, सोडियम क्लोराइड लवण बनता है। और पानी H2O किसका सूत्र है? पानी। और यहाँ ऊष्मा निकलेगी। तो ये समीकरण के द्वारा हमने आपको समझाया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, चींटी के काटने पर त्वचा में, त्वचा पर हमें कैलेमाइन का विलयन क्यों लगाया जाता है, ये बताना है। कौन सा विलयन? कैलेमाइन। चींटी के काटने पर त्वचा पर कैलेमाइन का विलयन क्यों लगाया जाता है? अब देखिए, जब चींटी काटती है तो वह त्वचा में हमें अम्लीय द्रव डाल देती है। कौन सा द्रव डाल देती है? अम्लीय। डंक के प्रभाव को कम करने के लिए, ताकि हमें दर्द कम हो, इसे कम करने के लिए कैलेमाइन विलयन का हम त्वचा पर लगाते हैं। जो कैलेमाइन विलयन है उसे हम कहाँ लगाते हैं? त्वचा पर लगाया जाता है। आपको आया समझ में? अब देखिए, अम्ल और क्षार में अंतर बतानी है। बिल्कुल सरल, बच्चों वाले क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अम्ल और क्षार में अंतर हम नहीं लिख पाएंगे क्या? क्यों नहीं लिख पाएंगे? देखिए, सबसे पहले एक तरफ हम लिखेंगे अम्ल, दूसरी तरफ लिखेंगे क्षार। पहला अंतर लिखेंगे, अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और क्षारक हैं जो स्वाद में कैसे होते हैं? कड़वे होते हैं। अब अम्ल है जो नीले लिटमस पेपर को क्या कर देती हैं? लाल कर देती हैं। और क्षार हैं जो लाल लिटमस पेपर को क्या कर देते हैं? नीला कर देती हैं। बिल्कुल आपको ये बिल्कुल नहीं भूलोगे कि कौन लाल को नीला करता है और कौन नीले को लाल कर देता है। और अम्ल हैं जो कैसे होते हैं? चिकने नहीं होते हैं। और जो क्षार होते हैं, क्षार साबुन जैसे चिकने होते हैं। कैसे होते हैं? साबुन जैसे चिकने होते हैं क्षार। अब देखिए आगे, आगे क्या है, गुड़हल के पुष्प द्वारा बने सूचक से आप तालिका की पहचान कैसे करेंगे, ये अगला क्वेश्चन है। तो सारणी बनी हुई है, इसमें हमें उनकी बतानी है। पदार्थ दिए हैं, सूचक का पदार्थ पर क्या प्रभाव पड़ता है और पदार्थ की प्रकृति क्या है, तो इनको हम देखते हैं। क्या दिया है? नींबू का रस। नींबू का रस है, इसमें है जो सूचक का प्रभाव क्या हो जाएगा? गुलाबी हो जाएगा, गहरा गुलाबी। इसका मतलब यह क्या है? अम्लीय। शैम्पू है, शैम्पू का जो प्रभाव है वो क्या हो जाएगा? सूचक का हरा, हरा हो जाएगा। इसका मतलब है इसकी प्रकृति कैसी है? क्षारीय है। अब जो शक्कर का विलयन है, इसमें क्या होता है? रंग नहीं बदलता, कोई परिवर्तन नहीं आता। और जो नमक का विलयन है, इसमें भी क्या होता है? जो कोई परिवर्तन नहीं आता है।
तो ये दोनों कैसी हैं? उदासीन है। कैसी हैं? उदासीन। चूने का पानी, चूने का पानी है, इसमें हरा हो जाता है, तो ये कैसा है? क्षारीय प्रकृति का है। सोडा युक्त वाटर, इसका रंग भी हरा हो जाता है, तो ये भी कैसा है? क्षारीय प्रकृति का है। और नल का जल है, कौन सा नल का जल है, इसमें भी रंग परिवर्तित नहीं होता, तो ये कैसा है? उदासीन है। कैसा है? उदासीन है। इस प्रकार से हमने जो हमारा जो चैप्टर था उसको हमने कंप्लीट कर लिया। यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।